वो हो रही होती है किसी न किसी कारण की वजह से। जैसे ही ब्लड फिल्टर होने के लिए किडनी में एंटर करता है, जो उसकी बायोप्सी के अंदर आता है स्क्लेरोस की, वो hard हो गया, ना किडनी की फंक्शनिंग बढ़ा पाएंगे, ना creatinine को डाउन कर पाएंगे। नमस्कार, मेरा नाम है Dr. Puru Dhawan और आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं kidney shrinkage के बारे में और समझने की कोशिश करेंगे कि kidney shrinkage क्यों देखने को मिलती है kidney failure के पेशेंट के अंदर। किसी भी इंसान की kidney fail अपने आप नहीं होती, वो हो रही होती है किसी न किसी कारण की वजह से। और kidney shrinkage के अंदर उसका सबसे बड़ा कारण होता है highbloodpressure. अब highbloodpressure को समझने की कोशिश करो, जब आपका हार्ट पंप करता है, अगर वो जो पंपिंग कर रहा है ब्लड की, वो एक फोर्स से कर रहा है, एक ताकत से कर रहा है, अगर वो ताकत, वो फोर्स ज़्यादा हो जाए तो किडनी को डैमेज पहुंचता है। कैसे पहुंचता है उसको समझने की कोशिश करना। जैसे ही ब्लड फिल्टर होने के लिए किडनी में एंटर करता है तो समझो कि ये आपके नेफ्रॉन्स हैं। नेफ्रॉन्स का स्ट्रक्चर भी कुछ कुछ ऐसा ही होता है। जब वो ब्लड एंटर करता है तो फोर्स के साथ कर रहा है, प्रेशर के साथ कर रहा है, और जहां पर वो जाकर टकराता है तो वहां पर वो एक इम्पैक्ट देता है, चोट पहुंचाता है। अब ये सोचो कि हर सेकेंड जब ब्लड एंटर करता है हर बीट के साथ, वहां पर प्रेशर पे पर्टिकुलर पॉइंट पर चोट करे जा रहा है। बार बार एक ही जगह पर प्रेशर की वजह से, चोट की वजह से क्या होता है कि वहाँ के जो सेल्स हैं पहले होते हैं inflamed, यानी सूज जाते हैं प्रेशर की वजह से, और उसके बाद अपने आप के अंदर वो बदलाव करना शुरू करते हैं। वो जो सेल्स पहले inflamed हुए थे अब वो hard होना शुरू हो जाते हैं। इसलिए जब किसी भी kidney failure patient की, ऐसी किसी kidney failure patient की जब हम बायोप्सी करवाते हैं तो उसके अंदर जो टिश्यू है, जो उसकी बायोप्सी के अंदर आता है स्क्लेरोस की, वो hard हो गया, फाइब्रोस्ड हो गया, मतलब वो बिल्कुल स्ट्रक्चर बिल्कुल ख़राब हो गया। वो इसलिए हो रहा है क्योंकि ब्लड प्रेशर आपका बढ़ता जा रहा है, और जैसे जैसे अंदर का स्ट्रक्चर hard होता चला जाता है वैसे वैसे किडनी आपकी shrink होती चली जाती है। अब सबसे बड़ी दिक्कत इस shrinkage के साथ क्या आती है कि जैसे जैसे kidney shrink करेगी ब्लड प्रेशर और बढ़ना शुरू हो जाता है, क्योंकि किडनी के सेल्स को ब्लड नहीं मिल पाता। जब उनको ब्लड नहीं मिल पा रहा, मतलब ब्लड नहीं मिलने की वजह से ऑक्सीजन नहीं मिल पा रहा, फूड नहीं मिल पा रहा, तो वो क्या करते हैं कि इस कमी को पूरा करने के लिए एक सिग्नल भेजते हैं कि हमें ब्लड नहीं मिल पा रहा, आप एक काम करो कि हार्ट की पंपिंग और तेज कर दो, जिससे ब्लड और अच्छी तरीके से अंदर आएगा और हमें न्यूट्रिशन मिल जाएगा। अब किडनी क्या करती है, किडनी अपने अंदर से एक हार्मोन रिलीज करती है ADH, जो कि हमारे पिट्यूटरी में जाकर सिग्नल और रिलीज करती है और हमारे हार्ट, हमारे दिल को सिग्नल करती है कि पंपिंग बढ़ा दो, और पंपिंग बढ़ने से ब्लड प्रेशर और बढ़ जाता है। जैसे जैसे ब्लड प्रेशर बढ़ता है वैसे वैसे किडनी का डैमेज और बढ़ता चला जाता है। तो एक तरीके से एक विशियस साइकिल सी बन जाती है जिससे ब्रेक करना बहुत मुश्किल होता है। इसी वजह से जितने भी kidney failure के पेशेंट होते हैं उनके अंदर ब्लड प्रेशर अनकंट्रोल्ड देखा जाता है, इसी वजह से, क्योंकि किडनी उसके अगेंस्ट काम कर रही है, किडनी ही इसको सिग्नल दे रही है कि ब्लड प्रेशर को बढ़ाओ, और उसी से वो डैमेज भी हो रही है।
अब किडनी जब shrink हो रही है तो सबसे बड़ा काम हमारा क्या बनता है? सबसे पहले बनता है कि उस ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करना जिसकी वजह से किडनी को नुकसान पहुंच रहा है। उसके लिए हमें चाहे जो मर्जी करना पड़े, जितनी मर्जी हमें ब्लड प्रेशर की मेडिसिन खानी पड़े, तो सबसे पहला काम है उस ब्लड प्रेशर को कंट्रोल में करना। एक बार आपका ब्लड प्रेशर कंट्रोल में आ जाता है तो एक साइकिल जो चल रही थी जिसमें किडनी अपना ब्लड प्रेशर को बढ़ा रही थी, डैमेज बढ़ रहा था, डैमेज हो रहा था, फिर वो ब्लड प्रेशर को बढ़ा, वो ब्रेक हो जाती है। ब्रेक होने के बाद हम ये कह सकते हैं कि किडनी यहाँ से आगे और की तरफ खराब नहीं जाएगी, जो चीज़ कंडीशन है वैसी की वैसी हो जाएगी। अब मान लो कि आपकी किडनी 60% तक खराब हो चुकी है इस हाई ब्लड प्रेशर की वजह से, तो अगर 60% का डैमेज होगा तो तकरीबन आपका creatinine लेवल होगा 4 के आसपास। तो 4 का creatinine आपका है, 60% किडनी काम नहीं कर रही, 40% जो है बची कुची किडनी वो ठीक से काम कर रही है। अब अगर हम ब्लड प्रेशर को कंट्रोल में कर लेते हैं तो ये 40% बच गया। अब इस 40% को कंसिडर करो कि ये 40% अपना 40% काम करता रहे और 40% जो किडनी है वो 60-70% तक का काम करना शुरू कर दे, क्योंकि किडनी के पास खूबी होती है अपने फंक्शंस को बढ़ा लेने की। मैं आपको एक एग्जांपल से समझाने की कोशिश करता हूँ। मान लो एक इंसान अपनी दो किडनी में से एक किडनी दूसरे इंसान को दे देता है, जिसने अपनी किडनी दी दो में से एक, उस पेशेंट के अंदर creatinine लेवल नहीं बढ़ता, यूरिया लेवल नहीं बढ़ता। अब अपने आप से सवाल करके देखोगे ऐसा कैसे हो सकता है। पहले तो दो थी, तो दो में से आधी मतलब 50% फंक्शन हो गए, 50% किडनी होती तो लेवल तो बढ़ने चाहिए थे। वो इसलिए नहीं बढ़ पाते क्योंकि किडनी के पास खूबी होती है अपने फंक्शंस को बढ़ा लेने की। यही जो खूबी है यही हमने इस्तेमाल करनी है हर kidney failure पेशेंट के अंदर। आपकी किडनी 40% बची हुई है दोनों किडनियों में और उतना ही काम कर रही है, लेवल आपका 4 है। अगर ये 40% बची हुई किडनी पहले से बेटर काम करेगी तो क्या होगा, अगर वो 40% सिर्फ 20% भी अपना काम बढ़ाती है, 60% तक ले जाती है, तो आपका क्या हुआ, 40% डैमेज हुआ, आपके creatinine लेवल हो गया 2, यानी जो पहले आपका लेवल 4 चला था वो 1.52 के आसपास आ जाता है क्योंकि किडनी ने अपने फंक्शंस को बढ़ाया। और किडनी के फंक्शन बढ़ाने के बाद क्या होता है, एक पेशेंट सिक्योर हो जाता है कि उसकी किडनी आगे डैमेज नहीं होगी, पेशेंट को डायलिसिस नहीं करवाना पड़ेगा, ट्रांसप्लांट नहीं करवाना पड़ेगा। तो हर kidney failure पेशेंट के लिए समझना ज़रूरी होता है कि अगर kidney shrink कर रही है तो सबसे बड़ा कारण उसके पीछे उनका हाई ब्लड प्रेशर है, और इस हाई ब्लड प्रेशर को बिना कंट्रोल के हम आगे नहीं बढ़ पाएंगे, ना किडनी की फंक्शनिंग बढ़ा पाएंगे, ना creatinine को डाउन कर पाएंगे। तो सबसे पहला काम किसी भी kidney shrinkage के पेशेंट के लिए क्या होता है, ब्लड प्रेशर को कंट्रोल में करना, उसके बाद किडनी की जो बची हुई है उसे बचाए रखना और उससे ज़रूरत से उसका इंप्रूवमेंट लेकर आना काम करने की क्षमता के अंदर। और जैसे ही काम करने की क्षमता बढ़ती है, creatinine पहले से बेटर फिल्टर होना शुरू हो जाता है, यूरिया बॉडी से बाहर जाना शुरू कर देता है और लेवल आपके डाउन होने शुरू हो जाते हैं। तो ये थी वो पूरी कहानी जिसकी वजह से kidney shrink करती है। तो अगर आपकी अल्ट्रासाउंड रिपोर्ट के अंदर kidney shrinkage आ रही है तो सबसे बड़ा कारण उसका ब्लड प्रेशर होता है। तो हमने ब्लड प्रेशर को सबसे पहले कंट्रोल में करना है जिससे किडनी को आगे नुकसान ना हो, किडनी की फंक्शनिंग बढ़ानी है जिससे हमारा creatinine लेवल डाउन हो। अगर ये दोनों ही चीज़ें हमारी परफेक्ट तरीके से हो जाती हैं तो पेशेंट को किसी भी टाइप की दिक्कत आगे लाइफ में सामना नहीं करना पड़ता, किसी टाइप की कॉम्प्लिकेशन से नहीं सहना पड़ता। तो मैं उम्मीद करता हूँ इस वीडियो से समझ गए होंगे कि किडनी क्यों shrink करती है, किस वजह से shrink करती है, किस तरह से किडनी की फंक्शनिंग बढ़ा के creatinine को डाउन किया जा सकता है। फिर भी आपके माइंड में कोई भी डाउट हो, कुछ भी पूछना चाहते हो तो नीचे दिए हुए नंबर पर कॉल कर कर Sai Sanjivani के डॉक्टर से आप फ्री ऑफ कॉस्ट कंसल्टेशन ले सकते हैं। आप अपॉइंटमेंट लेके मुझसे भी आकर मिल सकते हैं। अब इसी के साथ आपसे भी चलने के आगे चाहूँगा। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।